नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं सीएनएन न्यूज। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबर से।
वतन की मिट्टी के लिए पंद्रह दिनों से सऊदी अरब में पड़ा मोहम्मद असगर का जनाजा शुक्रवार को देर रात करीब 11 बजे पैतृक गांव पहुंच गया। असगर राजपुर थाना क्षेत्र के मदगड़ा गांव का रहने वाला था, जिसके बाद स्वजनों एवं ग्रामीणों ने मिलकर जनाजे को गांव के कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया। मोहम्मद असगर की मौत पंद्रह दिन पूर्व हृदय गति रुकने से सऊदी अरब के रियाद शहर में हो गई थी। वह वहीं पर पिछले तीन वर्षों से काम करता था। स्वजनों ने बताया कि 23 नवंबर की रात अचानक उसके सीने में दर्द हुआ और मूर्छित होकर गिर गया। आसपास के लोग मोहम्मद असगर को नजदीकी अस्पताल लेकर गए। अस्पताल ले जाने के क्रम में ही उसकी मौत हो गई। चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मौत की खबर उनके परिजनों को दी गई। असगर का जनाजा लाने को लेकर परिजन परेशान थे। उन्होंने इसकी गुहार स्थानीय विधायक सह राज्य सरकार के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता से लगाई। श्रम मंत्री ने तत्परता दिखाते हुए जिला प्रशासन को कागजी औपचारिकताओं को पूरा करते हुए विदेश मंत्रालय से पत्राचार का निर्देश दिया। इन प्रयासों के बाद शुक्रवार को हवाई मार्ग से असगर का शव कोलकाता आया और कोलकाता से फिर सड़क मार्ग से उसका पैतृक गांव आया। मध्य रात्रि को ही स्वजनों और ग्रामीणों ने मिलकर असगर के जनाजे को सुपुर्द खाक कर दिया। ग्रामीणों ने बताया कि जनाजे को लेकर स्वजन काफी परेशान थे। मौत की सूचना मिलने के बाद से ही लोगों में अफरा तफरी की स्थिति बनी हुई थी। पंद्रह दिनों तक पूरा परिवार संकट से दो चार होता रहा।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी प्रमुख खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए सीएनएन न्यूज।